दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हिमांशु जोशी और आप देख रहे हैं HJ VISUALFX। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे Premierepro में Masking का यूज़ करके इस तरह का इफेक्ट तैयार किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले Premierepro ओपन कर लेंगे, बिन में डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से वीडियो फुटेज को बिन में ओपन कर लेंगे। ड्रैग एंड ड्रॉप करके वीडियो फुटेज को टाइमलाइन में ऐड कर लेंगे। इतना करने के बाद क्लिप में राइट क्लिक करेंगे और अनलिंक कर लेंगे और जो ऑडियो लेयर है उसको डिलीट करेंगे। ऑडियो लेयर डिलीट करने के बाद इसको एक लेयर ऊपर ले लेंगे और सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करके कॉपी कर लेंगे और नीचे वाली जो लेयर है कंट्रोल और वी प्रेस करके पेस्ट कर लेंगे। इतना करने के बाद जो हमारी नीचे वाली जो लेयर है, बॉटम जो लेयर है, कॉपी लेयर, उसको सेलेक्ट करेंगे और इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ सिंपली टाइप करेंगे ब्लर और ब्लर को हम सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे कपल वन जो नीचे वाली जो हमारी लेयर है उसके ऊपर। तो यहाँ इफेक्ट कंट्रोल में ब्लर के अंदर, तो इफेक्ट कंट्रोल में ब्लर के अंदर ब्लरीनेस को हंड्रेड दे देंगे और यहाँ से चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए ब्लर हो गया है। इतना करने के बाद फर्स्ट लेयर में फर्स्ट लेयर को सेलेक्ट करेंगे और इफ़ेक्ट में जाएंगे और इफ़ेक्ट्स में सर्च करेंगे अल्फ़ा एडजस्ट और अल्फ़ा एडजस्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे हमारी लेयर के ऊपर, ये हमारी पहली लेयर है। तो इफ़ेक्ट कंट्रोल में अल्फ़ा एडजस्ट का ऑप्शन आ गया है और यहाँ सिंपली हम जो हमारा मास्क का ऑप्शन है क्रिएट फोर पॉइंट पॉलीगन मास्क, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो पॉलीगन मास्क आ गया है। तो इसको सिंपली हम इस तरह से पूरी वीडियो में ले लेंगे और इस तरह से पूरी वीडियो में लेने के बाद इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे, बीच में ले लेंगे। इतना करने के बाद यहाँ अल्फ़ा एडजस्ट में इन्वर्टेड पे चेक कर लेंगे और इन्वर्ट अल्फ़ा पे चेक कर लेंगे। तो इसको इस तरह से रोटेट कर लेंगे और रोटेट करने के बाद इफ़ेक्ट्स में जाएंगे और यहाँ सर्च करेंगे पेंट बकेट। तो पेंट बकेट को सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे वीडियो फुटेज के ऊपर और इफ़ेक्ट कंट्रोल में जाएंगे और यहाँ पे पेंट बकेट के अंदर जो फिल सेलेक्टर है उसको हम सेलेक्ट करेंगे अल्फ़ा चैनल और जो stroke है उसके अंदर हम सेलेक्ट करेंगे stroke. तो इस तरह से आप देखेंगे तो stroke आ गया है और इतना करने के बाद stroke विड्थ में टेन दे देंगे और यहाँ से जो कलर है उसको हम चेंज कर लेंगे। इस तरह से वाइट कलर ले लेंगे और सिंपली ओके कर लेंगे। इतना करने के बाद लेयर के फर्स्ट में आएंगे, स्टार्टिंग में आएंगे और यहाँ से थोड़ा आगे जाएंगे और यहाँ पे हम जो हमारा अल्फ़ा एडजस्ट है वहाँ पे जाएंगे और यहाँ से अल्फ़ा एडजस्ट के अंदर मास्क पाथ जो है उससे की फ्रेम ऐड कर लेंगे। तो की फ्रेम ऐड करने के बाद हम थोड़ा पीछे आएंगे, फर्स्ट में आएंगे और इस तरह से मास्क को ऊपर ले जाएंगे। तो ये आप देखेंगे तो मास्क ऊपर से नीचे चल के आएगा। थोड़ा आगे जाने के बाद एक की फ्रेम ले लेंगे ताकि इस बीच में ये हिले ना, और इससे थोड़ा और आगे जाएंगे और यहाँ पे जाके मास्क सेलेक्ट करेंगे इस तरह से और इसको रोटेट कर लेंगे। रोटेट करके हम मिड में ले आएंगे। इतना करने के बाद वापस थोड़ा आगे जाएंगे और यहाँ पे जाके एक और बार की फ्रेम ले लेंगे। इसके बाद थोड़ा और आगे जाएंगे और यहाँ पे जाके वापस मास्क सेलेक्ट करेंगे और मास्क को पूरी वीडियो में ओपन कर लेंगे। तो इस तरह से पूरी वीडियो में ओपन करने के बाद इसको थोड़ा एडजस्ट करने के बाद इसको प्ले करके देखेंगे तो इस तरह से ये इफ़ेक्ट बन गया है। और आप चाहें तो इसको थोड़ा स्लो भी कर सकते हैं, थोड़ा टाइमिंग इसकी मास्क के जो की फ्रेम है उसकी टाइमिंग चेंज करके। तो आज के लिए इतना ही। होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो please like, share and subscribe.